Study with Gyan Prakash. आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप KVS में प्राइमरी टीचर, PRT या फिर TGT या फिर PGT किसी की तैयारी कर रहे हों तो उसमें जो पार्ट वन है, ठीक है, जो कि लैंग्वेज टेस्ट का होता है, पार्ट वन में हिंदी और इंग्लिश के 10-10 प्रश्न होंगे। इसके अलावा जो पार्ट टू होगा पेपर का, पार्ट टू, उसमें आपसे स्टैटिक जीके और करंट अफेयर पूछा जाएगा। साथ ही साथ इसमें रीजनिंग और कंप्यूटर के भी प्रश्न होंगे। पार्ट थ्री जो होगा वो पेडागाजी से होगा। तो ये तीन पार्ट सभी में कॉमन है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, क-, इसके पहले दो मॉक टेस्ट मैंने अपलोड किए हैं चैनल पर। तो उसमें जो मॉक टेस्ट नंबर टू मैंने अपलोड किया था उसमें बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे हैं कि ये तो बहुत ही टफ लेवल का है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर KVS का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर लेकर आया हूँ और इसमें आप ये देख पाएंगे कि प्रश्नों का एग्जैक्ट लेवल क्या है, यानी कि किस प्रकार के प्रश्न अभी तक KVS पूछता रहा है। तो इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। कुल मिला के कितने प्रश्न होंगे, तो कुल मिला के यहाँ पर थर्टी फाइव एम सी क्यूज हैं और प्रश्नों को वर्तमान परिप्रेक्ष्य में, क्योंकि यह पुराना क्वेश्चन पेपर है तो वर्तमान में कुछ आंकड़े करंट अफेयर के बदल गए हैं तो उनको मैंने अपडेट कर दिया है। चलिए देखिए कि पैंतीस प्रश्नों में से कितने प्रश्न आप सही सही लगा पाते हैं, ठीक है। और हाँ, बता दें कि यह जीएस और करंट अफेयर के क्वेश्चन आपको यहाँ पर मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, तत्काल ऊर्जा के लिए, इंस्टेंट एनर्जी के लिए खिलाड़ी निम्नलिखित में से क्या लेते हैं? तो इंस्टेंट एनर्जी के लिए जो खिलाड़ी लेते हैं वो क्या लेते हैं? सुक्रोज लेते हैं। अजमेर में किस सूफी संत की दरगाह है? तो दोस्तों अजमेर में मिलेगा आपको मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह, ऑप्शन बी करेक्ट है। इनका जो समय है आपको पता ही होगा, ग्यारह सौ इकतालीस से लेकर बारह सौ छत्तीस तक रहा था। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन देखिए, किस पदार्थ या सामग्री में ध्वनि सर्वाधिक धीमी गति से गमन करती है? तो जैसा कि आप लोग जानते हैं ध्वनि सबसे तेज चलती है ठोस में, उसके बाद द्रव में और फिर गैस में। तो यहाँ पर देखिए ये सभी चीज़ें क्या हैं, दो तो ठोस हो गए, एक आपका लिक्विड हो गया, तो ये सबसे मतलब यहाँ पर जो आंसर बनेगा वो ऑप्शन ए बनेगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में बने चक्र में कितनी डंडियाँ होती हैं? तो आपको पता ही है कुल मिला के कितनी डंडियाँ होती हैं, चौबीस डंडियाँ यहाँ पर होती हैं। फिर हम आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देखिए, नेत्रदान में आंख के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? मतलब जब आप नेत्रदान करते हैं या कोई नेत्रदान करता है तो उसके आंख का कौन सा पार्ट ले लिया जाता है? तो इसका आंसर बनेगा कार्निया। और कौन सा एक टेनिस खिलाड़ी नहीं है? तो ये काफ़ी पुराना आंकड़ा है, इसको छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक सामान्य मानव शरीर में क्रोमोजोम की संख्या कितनी होती है? देखो फ्रेंड्स, एक सामान्य मानव शरीर में क्रोमोजोम्स होते हैं कितने? छियालीस होते हैं। आपको पता ही है कि अगर वो मेन है तो उसमें एक्स वाई क्रोमोजोम होते हैं और वोमेन में कितना होता है? एक्स एक्स होता है, ठीक है। चलो डिटेल में नहीं जाते हैं, क्वेश्चन को देखना है हमें। भारतीय रेलवे की अधिकतम आय कहाँ से होती है बताओ?
तो देखो फ्रेंड्स, जो भारतीय रेलवे है उसकी अधिकतम आय होती है माल भाड़ा से, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन भी करेक्ट है। संसद के दो क्रमिक सत्रों में समय अंतराल किससे अधिक नहीं होना चाहिए, मतलब संसद के जो दो क्रमिक सत्र होते हैं उसमें छः महीने से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पर ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट है। फिर देखिए मानव रक्त का जो पीएच वैल्यू होता है कितना होता है, तो मानव रक्त, जो मानव रक्त होता है वो बेसिकली अगर आप देखेंगे तो जैसे कि एक एसिडिक होता है दूसरा बेसिक होता है, तो मानव रक्त क्या होता है, ये नेचर में बेसिक होता है, इसमें सेवन पॉइंट फोर के आसपास इसका रहता है, मतलब इसमें जो दिखाया गया है कितना, ये वाला आंकड़ा यहाँ पर सही हो सकता है, ठीक है। एग्जैक्टली ये सेवन पॉइंट थ्री फाइव से लेकर सेवन पॉइंट फोर फाइव तक जाता है, लेकिन यहाँ पर और कोई तो मैच हो नहीं रहा है, ये बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो हम इसी को लेके चलेंगे, यहीं पर ये सही होगा। चट्टानों के रूपांतरण की प्रक्रिया में क्या सम्मिलित हो सकता है? क्वार्ट्जाइट में परिवर्तित होता हुआ सैंडस्टोन, ये करेक्ट है। संगमरमर में परिवर्तित होता हुआ लाइम स्टोन, ये भी सही है। स्लेट में परिवर्तित होती हुई सेल, ये भी सही है, मतलब सभी सही है, यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, ठीक है। तो देखो जो रूपांतरित चट्टानें होती हैं उसमें एक क्वार्ट्जाइट होता है, एक गनीस होता है, फिर स्लेट होता है, परतदार चट्टानें होती हैं और संगमरमर होता है, तो इस प्रकार से, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रश्न है कि भारतीय संविधान में यह प्रावधान होता है कि राष्ट्रपति लोकसभा के लिए दो सदस्यों को मनोनीत करे, यह सदस्य किसका प्रतिनिधित्व करने वाले होने चाहिए? तो आपको पता ही होगा ये रेड, रेड इंडियन के लिए होता है ये, यानी कि इसका जो आंसर बनेगा वो बनेगा एंग्लो भारतीय समुदाय, एंग्लो भारतीय समुदाय, ये ऑप्शन डी करेक्ट है। फिर चलो आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न होगा कि भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में निम्नलिखित में से किस भाषा का नाम नहीं है? तो आठवीं अनुसूची की बात हो रही है, उसमें राजस्थानी नहीं है, बाकी तो सब ही हैं। राजस्थानी को शामिल करने के बारे में समय समय पर आवाज़ भी उठती रही है और अभी 2021 तक इसे शामिल नहीं किया गया था, 2022 में भी इसे शामिल नहीं किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित युग्मों में से प्रत्येक में एक भाषा तथा उस भाषा का एक प्रमुख कवि को दर्शाया गया है। मतलब क्या है, यहाँ पर भाषा दिखाई गई है, यहाँ उसके एक प्रमुख कवि के बारे में दिखाया गया है। आपको बताना है कि इसमें कौन सा मिसमैच है। चलो ये देख लेते हैं। देखो कालिदास जो होते हैं वो ये हिंदी भाषा के कवि बताए गए हैं, जो कि गलत हो जाएगा, मतलब हिंदी नहीं, यहाँ पर जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, संस्कृत के कवि थे, ठीक है। दूसरा बंगाली के कवि हैं रविन्द्रनाथ टैगोर, करेक्ट है। उर्दू के कवि हैं गालिब, सही है। यूनानी के कवि हैं होमर, ये भी सही है, यानी कि सब सही है। यहाँ पर कालिदास के बारे में गलत लिखा गया है, तो ऑप्शन ए हमारा सही होगा। किसका संबंध ट्रेड यूनियन से है? देखो फ्रेंड्स, जो ट्रेड यूनियन होते हैं क्या होते हैं, कर्मचारियों, नियोक्ताओं और स्वतंत्र श्रमिकों का यूनियन होता है ट्रेड यूनियन, और भारत में इसे उन्नीस सौ उनतीस से ही मान्यता मिली हुई है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो I N T U C यह ट्रेड यूनियन से संबंधित है। I N T U C का एक फुल फॉर्म भी होता है, like as क्या होगा? India National Trade Union Congress. ठीक है, तो आप देख रहे होंगे कि प्रश्नों को जो मैंने रखा था आपके जो है मॉक टेस्ट में, तो उसके अनुरूप है या नहीं। ठीक है, तो आपको तैयारी अच्छे से करनी होगी, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आप जो पढ़ के जाएँ वो एग्जाम में मिले ही ना। तो सरल कठिन में मत जाइए, लगातार मेहनत करिए, सफलता तो मिल के रहेगी। विश्व नो टोबैको डे किस दिन मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष 31 मई को मनाया जाता है। कभी-कभी क्या पूछा जाता है इसका कि हाँ इसकी जी थीम क्या है, तो देखो 2022 में इसकी थीम रट लेना, क्योंकि परीक्षा तो मई से पहले हो जाएगी तो 2023 की थीम आएगी नहीं। तो protect the environment, protect the environment ये थीम है 2022 की। दुनिया की छत किसे कहा जाता है? पामीर पठार को कहा जाता है। और चीनी में, चाइनीज़ में पामीर को कोंगलिंग भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये भी याद रखना कि इसको चाइनीज में कोंगलिंग नाम से भी जाना जाता है। अगला देखिए, न्यू बैंक ऑफ इंडिया का विलय किस बैंक के साथ हो गया है? न्यू बैंक ऑफ इंडिया, अब पुरानी बात है, 2017 में ही न्यू बैंक ऑफ इंडिया का विलय हो गया था भारतीय स्टेट बैंक से। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, लेकिन ऐसे प्रश्नों को देखना। अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस समिति का मुख्यालय कहाँ पर है? तो आपको पता ही है, जिनेवा में है। जिनेवा कहाँ पर है? तो स्विट्जरलैंड में है। गलत परिभाषा कौन सी है ये बताना है आपको। कंटूर क्या होता है? कंटूर मतलब परिरेखा। समुद्र तल से ऊपर वे क्षेत्र जिनकी ऊंचाई समान है, करेक्ट है। आइसोथर्म मतलब एक जैसे तापमान वाले क्षेत्र, ये भी सही है। आइसोहाइड्रस मतलब एक जैसी वर्षा वाले क्षेत्र, ये भी सही है। आइसोबाथ का मतलब होता है समुद्र तल से समान गहराई वाले जो क्षेत्र होते हैं, तो वायुमंडल का संबंध नहीं है, यही आपका आंसर बनेगा, यानी कि ये जो है यह परिभाषा गलत है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा देश कैरेबियन देशों के समूह में सम्मिलित नहीं है? कौन सा देश है जो कि कैरेबियन देशों के समूह में सम्मिलित नहीं है? तो यहाँ पर बरमूडा हो जाएगा। जैसा कि आप जानते हैं कि कैरेबियन देशों में कुल मिला के 15 देश हैं, ठीक है, ये भी रट लेना आप। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि भारत का राष्ट्रीय प्रतीक कौन सा है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं वो ऑप्शन क्या है। यहाँ पर देखिए जो पहला ऑप्शन है वो कमल का फूल है, लोटस, तो वो तो होए नहीं, तो मतलब सिंह शीश यही है ना, जो चार आ, मतलब कि चार शेर हैं उनके सर, तो यही सही होगा, लैंड कैपिटल। अगला क्वेश्चन है, डेविस कप का संबंध किस खेल से है बताओ। डेविस कप का संबंध होता है लान टेनिस से, ये रट लेना आप। और इसके अलावा बहुत सारे और भी कप होते हैं, कभी कभी एग्जाम में आता है कि संतो, संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से होता है या फिर और भी, ठीक है, तो रट लेना आप। निम्नलिखित में कौन एक प्रसिद्ध वायलिन वादक है? तो जिया मोइनुद्दीन खान, जिया मोइनुद्दीन खान, ये कौन है? देखो फ्रेंड्स, ये जो जिया मोइनुद्दीन खान हैं, इनका ये क्या बजाते हैं। और इसके अलावा एस बालाचंद्रन है, सज्जाद हुसैन है और एल सुब्रमण्यम है। इसमें प्योर जो वायलिन वादक हैं वो एल सुब्रमण्यम है, यही हमारा आंसर बनेगा। हालांकि जिया मोइनुद्दीन खान के बारे में भी जानिए, ये सारंगी के जाने माने जो है वादक थे।
और एस बालचंद्रन शास्त्रीय संगीतकार हैं। और सज्जाद हुसैन का नाम आप जानते ही होंगे। सज्जाद हुसैन एक ऐसे संगीतकार हुए हैं जो वीणा, वायलिन, बांसुरी, मैंडोलिन सब बजाते थे और लता मंगेशकर को भी इन्होंने काफ़ी जो है झिड़की दी थी। किशोर कुमार को शोर कुमार कहने का साहस बस यही कर सकते थे। इसके अलावा मतलब तमाम चीज़ें थी। एक बार लता मंगेशकर जब गाना गा रही थी इनका, तो इन्होंने कई बार कहा कि ठीक से गाइए, फिर नहीं वो गा पाई तो इन्होंने कहा था कि लता जी ठीक से गाइए, ये नौशाद मियाँ का गाना नहीं है। मतलब ये कि सज्जाद हुसैन की एक अपनी अलग ही पहचान थी। इनकी पूरी कहानी मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, एक बार पढ़ना जाके, बड़ा अच्छा लगेगा आपको। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लो, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। Study with Gyan Prakash channel का नाम है। ये बताओ कि त्रिपनी किस राज्य का नृत्य या नृत्य नृत्य नाटिका है? तो त्रिपनी का संबंध है गुजरात से, ये आपको पता ही होगा। निम्नलिखित का मिलान कीजिए। यहाँ पर देखो एलिमिनेशन मेथड अपना लिया करो। जैसे कि समुद्रगुप्त को मैंने देखा, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। इसके बाद अब देखो डी का चौथा किसमें सही है, तो बी में सही है। इसके बाद तो कहीं और चार दिया नहीं, तो मतलब यही सही हो जाएगा, हमारा ऑप्शन बी सही है। बाकी मिलान कर लेते हैं। गोविंद राष्ट्रकूट वंश, आर्यभट्ट गुप्त वंश, बाणभट्ट हर्षवर्धन, तो ये सब मैच हो गया यहाँ पर, ऑप्शन बी हमारा आंसर मिल गया। मतलब एक को मिलाओ कई मिल जाते हैं। इस समय पाकिस्तान का वजीर आजम कौन है? तो ये देखो जो क्वेश्चन पेपर है कब का है मालूम है? ये 2010 का क्वेश्चन पेपर है। अब चार चार साल पे तो परीक्षाएं होती हैं KVS की, तो 2010 कोई बहुत पुराना पेपर नहीं कहा जाएगा क्योंकि तब से दो तीन बार परीक्षाएं हुई हैं KVS की। तो उस समय की छोड़ते हैं, वर्तमान समय में क्या कौन है ये बताओ, ये आपका जो है होमवर्क है, बताओ पाकिस्तान का वजीर आजम यानी कि वर्तमान में पाकिस्तान का प्रधानमंत्री कौन है, ये बताना है आपको। फिलहाल तो इसमें से आप देखेंगे कई लोग तो हैं ही नहीं, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए 2010 का ऑस्कर पुरस्कार किसे दिया गया? अब 2010 छोड़ो, ये बताओ कि 2022 का ऑस्कर पुरस्कार किसको दिया गया? तो कोडा को दिया गया है, ठीक है, किसको? कोडा को। वाष्पीकरण दर निम्नलिखित में से किस पर निर्भर नहीं करती है? तरल के तापमान पर तो करती ही है, तरल के पृष्ठ क्षेत्रफल पर भी करती है, कुल द्रव्यमान से कोई संबंध नहीं है, वायु दाब पर करती है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सी है ये हमारा उत्तर है। इसके बाद देखिए निम्नलिखित का मिलान कीजिए। अब यहाँ पर मिलान करना है, वही मेथड अपना लेते हैं। देखिए सोडियम बाइकार्बोनेट को क्या कहते हैं आप बताओ? सोडियम बाइकार्बोनेट हो गया आपका बेकिंग सोडा, ठीक है। तो इसी प्रकार से बाकी को मैच करा लेते हैं। तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन है जैसे कि आ, हो गया कैल्शियम कार्बोनेट, ये चाक होता है, पोटास, पोटास क्या होता है, फिटकरी होता है, और कैल्शियम हाइपोक्लोराइड ये ब्लीचिंग पाउडर है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो बी है ये करेक्ट है। फिर चलो आगे बढ़ते हैं और कितना आगे बढ़ें, ये हो गया रॉबर्ट कॉख का कार्य किस क्षेत्र में था? एंथ्रेक्स नामक बीमारी जब फैली थी तब इनका नाम जो था चर्चा में आया था। इन्होंने हैजा की हैजा के जो बैक्टीरिया है उसकी खोज की थी। संपत्ति का अधिकार पहले एक मौलिक अधिकार था, लेकिन अब उसे हटाकर कहाँ रख दिया गया है? तीन सौ क में रखकर कानूनी अधिकार बना दिया गया है। तो ऑप्शन यहाँ पर सी सही होगा। भारतीय संविधान के पचपनवें संशोधन 1986 के अंतर्गत किसको पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था? तो अरुणाचल प्रदेश, ये इसका उत्तर बन जाएगा। फिर है कि भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचन मंडल करता है। जो उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है उसका वर्णन मिलेगा आपको आर्टिकल 54 में। और इसमें कौन-कौन से लोग भाग लेते हैं? तो संसद के जो निर्वाचित सदस्य होते हैं और राज्य विधानसभाओं के सदस्य इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। इसके बाद चलो आगे बढ़ते हैं और ये पैंतीसवां प्रश्न है, उसके बाद जो बाकी के प्रश्न हैं वो तो अलग टॉपिक पर हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद को यह अधिकार है कि संविधान का संशोधन कर सके? तो यह मिलता है आपको अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत। तो अब बताओ कि प्रश्नों का लेवल आपको कैसा लगा और इसके पहले जो मॉक टेस्ट नंबर टू आया था वो कैसा था, ठीक है। तो फिलहाल बने रहिए हमारे साथ और रेगुलर प्रैक्टिस करते रहिए, क्योंकि हम आपको ऐसे ही प्रश्न देंगे जो कि एग्जाम में पूछे जाएं। देखो, आपको समय तो देना पड़ेगा, मेहनत आपको करनी पड़ेगी, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। और मंजिल से पहले जो रास्ता है उसको पूरी ईमानदारी से तय करिए, सफलता जरूर मिलेगी आपको। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो, अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिए। Thank you so much.